नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का quick hindi पर। मैं हूं abhinav singh. दोस्तों ये सातवां part है जो ट्रिपल सी February exam होने वाला है उसके लिए स्पेशली। बाकी के छः जो लोग नहीं देखो उसको भी ज़रूर देख लेना। सब में थर्टी क्वेश्चन अभी मैं चल रहा है मेरा, बता रहा हूँ, तो सबको एक एक क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना, सब देखते चलना है, आपको बहुत हेल्प मिलेगा। और जैसे जो लोग पूछते हो क्या करें अभी नए हैं, तो उनके लिए बता दूँ मास्टर क्लास जो मैं बोलता हूँ, मास्टर क्लास एक मतलब कुछ स्पेशली क्या है, कोई एक स्पेशल क्लास है जिसमें फिफ्टी क्वेश्चन बताता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट मास्टर क्लास बताते हैं लोग कि उसको पढ़ के, सिर्फ उसी को पढ़ के लोग पास हो गए हैं, तो आपको उसको ज़रूर देखना है, एक भी मास्टर क्लास मिस नहीं करना। अभी ग्यारह बनाए हो टोटल, और अभी सब लोग देखे नहीं ग्यारह के ग्यारह पूरा। जो लोग देख ले टेंशन मत लो, एग्जाम से पहले अभी नोटिफिकेशन तो आने दो। आप लोग कहते हो और मास्टर क्लास लाओ, तो नोटिफिकेशन एग्जाम का आने दो, मैं मास्टर क्लास लाऊंगा, अभी टेंशन नहीं लेने का उसका। आठ बजे कोशिश किया ज़्यादा से ज़्यादा लोग आने के लिए, और सोशल मीडिया जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर सब जरूर फॉलो करना मुझे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। I P V four में कितने बिट्स होते हैं? दो क्वेश्चन आता है I P V वाला, सिक्स वाला एक दिन बताया था, फोर भी बता दिया था उसमें। जैसे मैं सिक्स बताता हूँ तो फोर भी बता देता हूँ, तो एकदम रट लो अच्छे से, ये आता ज़रूर है I P V four और I P V six. ये ज़रूरी नहीं सबके एग्जाम में आएगा, लेकिन फिफ्टी परसेंट लोगों के एग्जाम में ज़रूर एक क्वेश्चन आएगा। I P V four और I P V six दोनों में से किसी एक का कितने बिट्स का होता है, तो ये थर्टी टू बिट्स का होता है फोर वाला, और अगर सिक्स पूछे तो वन ट्वेंटी एट बिट का होता है I P V six. इसका मतलब होता है internet protocol version. I P मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है और वी मतलब वर्जन, फोर और सिक्स, ठीक है, ध्यान देना। नेक्स्ट, फाउंडर ऑफ जीमेल, तो जीमेल का फाउंडर कौन है? वीडियो को लाइक जरूर कर देना सब लोग, जो लोग अभी नहीं किए कर देना, बाकी बाद में भी कर देना। तो फाउंडर ऑफ जीमेल कौन है, जीमेल का फाउंडर कौन है? तो जीमेल एक पहली बात तो गूगल का प्रोडक्ट है, लेकिन जीमेल को किसने बनाया? पॉल बुचिट, एक जो कि गूगल में काम करते थे, ये इन्होंने ही बनाया। तो पहली बात तो गूगल का एक प्रोडक्ट है, गूगल एक कंपनी है। गूगल को किसने बनाया? तो गूगल को बनाया लैरी पेज, ए नंबर पर जो लिखा हुआ लैरी पेज, और डी नंबर पर जो लिखा हुआ सर्जेई ब्रिन। इन दोनों ने मिल के, दोनों को फाउंडर हैं गूगल के। ध्यान देना एक बार, लैरी पेज और सर्जेई ब्रिन गूगल के फाउंडर हैं, और सुंदर पिचाई जो हैं अपने इंडिया के हैं, पहली बार नाम से पता चल रहा है आपको, सुंदर पिचाई गूगल के सी ई ओ हैं प्रेजेंट टाइम में। सी ई ओ, सी ई ओ मतलब क्या होता है? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, सबसे बड़ा ऑफिसर जो होता है किसी कंपनी का उसको सी ई ओ बोलते हैं। तो सुंदर पिचाई ही है। तो ये चारों मतलब बातें आपको ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने बताया। लेकिन पॉल बुचिट जो कि जीमेल के फाउंडर हैं, और दो हज़ार चार में ये बना, फाइनली दो हज़ार चार में ये लॉन्च किया गया।
इतनी बातें आपको ध्यान रखना जो जो मैंने बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, निम्नलिखित में से अलग कौन सी है, इनमें से डिफरेंस कौन सी है? S B I bank, central bank, union bank या फिर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इन सब में से अलग कौन सी है? जैसे विषम पूछ लेंगे या फिर अलग पूछ लेंगे, जो भी पूछ ले, तो इनमें से अलग कौन सा है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इन सब में से अलग है। क्यों अलग है? क्योंकि आपको मैंने बताया था, या मैं बता दे रहा हूँ अभी, कि जो रिजर्व बैंक आर बी आई होता है वो सभी बैंकों का समझ लो बाप है, बाकी सब उसके बच्चे हैं। उसके अंडर में जितने भी बैंक होते हैं, जितने भी बैंकिंग के काम होते हैं, फाइनेंशियल लेके सब कुछ, सब किसके अंडर में आता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंडर में आता है। तो ये बात ध्यान रखना, मतलब बैंकों का भी बैंक है। जैसे हम लोग बैंक में पैसे जमा करते हैं और ये बैंक लोग कहाँ करते हैं? आर बी आई में पैसे जमा करते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये। नेक्स्ट, फर्स्ट प्रोग्रामर किसे कहा जाता है? दुनिया का फर्स्ट प्रोग्रामर किसे कहा जाता है? बहुत खास बात है ये, इंपॉर्टेंट बात है ये। तो दुनिया का पहला प्रोग्रामर किसे कहा जाता है? तो एडा लवलेस, जो कि एक लेडी है, ये एक लेडीज़ जो कि एडा लवलेस नाम था उनका, बहुत पहले की बात है। सबसे पहला इन्हीं को प्रोग्रामर कहा जाता है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। बाकी ये सब तो बिल गेट्स, आधुनिक कंप्यूटर के जनक बिल गेट्स को बोलते हैं और कंप्यूटर के जनक चार्ल्स बैबेज को बोलते हैं। दोनों बातें आपको ध्यान रखना है। आधुनिक ये माना जाते हैं बिल गेट्स, और चार्ल्स बैबेज बोलते हैं कि कंप्यूटर के ही जनक चार्ल्स बैबेज हैं। ठीक है। नेक्स्ट है, यू एस एस डी का पूर्ण रूप क्या होता है? तो यू एस एस डी का पूर्ण रूप बहुत पूछते हैं एग्जाम में। यू एस एस डी होता क्या है? जैसे यू एस एस डी होता है ना, हम लोग कभी कभी मोबाइल पे यूज़ करते हैं star one four one hash या फिर कुछ भी, तो यू एस एस डी code होता है वही, उसी को बोलते हैं। और बैंकिंग में, जैसे बैंकिंग में जो U S S D code use किया जाता है वो होता है स्टार डबल नाइन और हैज़। ठीक है, ये है बैंकिंग का जो, याद रखना, एक क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि बैंकिंग में यू एस एस डी का कौन सा कोड यूज़ होता है, तो स्टार डबल नाइन हैश करके यूज़ होता है। तो इसका full form unstructured supplementary service data, ये सी नंबर पे जो लिखा हुआ है वही होता है। इतनी बातें ध्यान रखना है आपको। अब नेक्स्ट, बैंकिंग में डीफेस का मतलब क्या होता है? बहुत सिंपल सा बात है ये भी। क्यों सिंपल है? क्योंकि हमारे सिलेबस में ही एक है। सिलेबस में जाओगे जब आप कभी सिलेबस पढ़े हो कि नहीं ट्रिपल सी का, तो सिलेबस में जब देखोगे तो उसमें लिखा होगा डिजिटल फाइनेंशियल सर्विसेज या सर्विस, ये वाला सी नंबर पे लिखा हुआ है सर्विसेज, यही सही इसका आंसर होगा। ठीक है, डिजिटल फाइनेंशियल सर्विस। नेक्स्ट है, इंटरनेट की संरचना निम्नलिखित शामिल है। तो जो इंटरनेट की संरचना होती है कौन सी शामिल है इनमें से? Computer, web browser, I S P connection या फिर सभी। तो इंटरनेट के जब हम चलाते हैं तो हमारी क्या क्या ज़रूरत पड़ती है उसके लिए, तो ध्यान से अगर देखा जाए तो सब ज़रूरत पड़ती है।
कंप्यूटर होगा। कंप्यूटर किसको बोलते हैं आपने कभी सोचा है? कंप्यूटर, मोबाइल भी हमारा एक कंप्यूटर ही है। जो जैसे हमारे सामने क्या होता है, लोग क्या सोचते हैं, मैं भी सोचता था बचपन में, तो जो हमारे सामने डिस्प्ले दिखता है, जो मॉनिटर होता है, उसी को हम लोग कंप्यूटर समझते थे बचपन में। लेकिन अभी क्या है, सब मतलब कंप्यूटर का मतलब वो नहीं होता, कंप्यूटर सब मिला के होता है, जो सी पी यू उसका मेन पार्ट होता है वैसे तो ऐसा होता है, ध्यान देना ये बात, वो तो एक डिवाइस है उसका बस। नेक्स्ट, नामांकन करते समय नामित के हस्ताक्षर किस पर लेनी चाहिए? तो नामित मतलब क्या होता है, जिसके नाम पे, जैसे हमारा कोई प्रॉपर्टी है, मैं चाहता हूँ किसी और के नाम कर दूँ, तो उसको उसकी हस्ताक्षर जिसके नाम किया जाता है उसको नामित बोलते हैं। तो उसका हस्ताक्षर कहाँ लेना चाहिए? इसका आंसर हो जाएगा नन ऑफ these, क्योंकि जिसके नाम पे आप कर रहे हो उसके हस्ताक्षर की ज़रूरत ही नहीं है। अगर हो उसको हो वहाँ पे होना नहीं चाहिए, मतलब हो या ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो कहीं पर हो, वो विदेश में, आप यहाँ देश में हो और चाहो तो उसके नाम पे कर सकते हो, ऐसा होता है। तो इसलिए इसका आंसर नन ऑफ these हो जाएगा, ध्यान देना। अब नेक्स्ट, इनमें से कौन सी आउटपुट डिवाइस है? प्लॉटर, जॉयस्टिक, स्कैनर या फिर लाइट पेन। तो इसका आंसर हो जाएगा वैसे प्लॉटर। प्लॉटर क्या होता है, जैसे प्रिंटर होता है उसका बड़ा भाई, उसको प्लॉटर बोलते हैं। प्रिंटर से हम छोटे छोटी चीज़ें प्रिंट करते हैं और प्लॉटर से बड़े बड़े, जैसे बैनर प्रिंट किया जाता है, बहुत बड़े बड़े ब्लू प्रिंट तैयार किए जाते हैं, सब प्रिंट किए जाते हैं, प्लॉटर के द्वारा ही होता है। बाकी सभी देखो इसमें इनपुट डिवाइस है। अब देखो जॉयस्टिक क्या है, जॉयस्टिक पॉइंटिंग डिवाइस है, गेम खेलने के लिए स्पेशली यूज होता है। क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि जॉयस्टिक किसके लिए यूज होता है स्पेशली, तो जॉयस्टिक गेम खेलने के लिए होता है। तो स्कैनर क्या होता है सभी जानते हो, कोई मतलब नहीं इसका। लाइट पेन भी एक तरह का पेन है, समझ लो पेन की तरह होता है, वो स्क्रीन पर लिखने वगैरह के लिए काम आता है। तो ये सब सब इनपुट डिवाइस हो गया, बाकी प्लॉटर आउटपुट है। अब नेक्स्ट, आदाता खाता चेक का भुगतान किया जा सकता है। आदाता खाता चेक मतलब इंग्लिश में इसको बोलेंगे अकाउंट पे चेक। तो अकाउंट पे चेक जो होता है उसका भुगतान कैसे करोगे आप? अगर आपको पैसा चाहिए तो क्या करोगे, चेक है आपके पास, तो उसको उसका जो भी जितने भी अकाउंट पे चेक या फिर आदाता खाता चेक होते हैं उसको हम बैंक के खाते में जमा करके ही पर प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। काउंटर पे नहीं, काउंटर वाला जो होता है जो जनरल चेक बोलते हैं उसको विड्रॉल चेक होता है। तो कई तरह का चेक होते हैं, तो ध्यान रखना आपको। अब नेक्स्ट, आर टी जी एस का पूर्ण रूप क्या होता है? मान लो मैं तो अपने वीडियोस में जैसे जब क्वेश्चन मिलता है तो उसके बारे में सब कुछ बता देता हूँ मैं आपको। तो आर टी जी एस के बारे में मैं कई बार बताया, डिस्कस करता रहता हूँ आपसे। तो इसका क्या हो जाएगा, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट है ना, बड़ा सिंपल सी बात है ये, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। ये रियल टाइम में सेटलमेंट कर देता है, तुरंत पैसा भेजे नहीं पहुंचा नहीं, ऐसा होता है। अब नेक्स्ट, जीमेल केस सेंसिटिव होता है, ये ट्रू है कि फॉल्स? देखो दो तरह का क्वेश्चन आता है, एक होता ये तो क्या पूछा जीमेल केस सेंसिटिव होता है, एक आता है Gmail sorry email I D case sensitive होता है कि नहीं होता है। ईमेल आईडी पूछे या फिर जीमेल पूछे, जो कुछ भी पूछे आपको फॉल्स वे करना है, क्योंकि ये केस सेंसिटिव नहीं होते हैं। केस सेंसिटिव का मतलब क्या होता है ये समझ लो। केस सेंसिटिव का मतलब होता है कि आप बड़ा लिख रहे हो कि छोटा, दोनों। अगर बड़ा लिख दिए तो गलत हो जाएगा, छोटा लिख दिए तो गलत हो जाएगा, ऐसा। जबकि ऐसा होता नहीं, आप छोटा लिखो बड़ा लिखो, केस सेंसिटिव नहीं होता, वो गलत नहीं होगा आपका। उसको बोलते हैं केस सेंसिटिव, मतलब टेंशन नहीं लेने का, बड़ा भी लिख दो छोटा भी लिख दो, कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है ऐसा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, बिना कुछ सब्जेक्ट फिल किए मैसेज सेंड हो सकता है, ये ट्रू है कि फॉल्स? आप जैसे कहीं पे मेल कर रहे हो तो सब्जेक्ट कुछ भी नहीं लिखोगे फिर भी मैसेज सेंड कर सकते हो या नहीं, ऐसा पूछ रहा है ये। तो भेजा जा सकता है कि नहीं सर? तो बिल्कुल भेजा जा सकता है, इसलिए हो जाएगा ट्रू। ठीक है, सब्जेक्ट में कुछ लिखो ना लिखो, भेज सकते हो मैसेज, ऐसा होता है ये। अब नेक्स्ट हमारे सामने है कि आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम से हम क्या कर सकते हैं। पैसा जमा कर सकते हैं, पैसा निकाल भी सकते हैं, बैलेंस चेक कर सकते हैं, या फिर उपरोक्त सभी। इसका फुल फॉर्म पूछते हैं, इसे शॉर्ट में लिख देंगे ए ई पी एस, ऐसे लिख देंगे। उसके बाद पूछेंगे इसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो आपके सामने लिखा है ये आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम लिखा है ये। तो इसका आंसर भी उपरोक्त सभी हो जाएगा, क्योंकि जो आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम है उसके द्वारा हम ये सारे काम कर सकते हैं, अपना आधार कार्ड के द्वारा ही कर सकते हैं। बस अंगूठा लगाओ जो मशीन होती है उसमें, वो सारा कुछ निकाल के दे देंगे आपका, ऐसा होता है। नेक्स्ट, मोबाइल में ऐप स्टोर से डाउनलोड करना ठीक होता है। प्ले स्टोर, जो प्ले स्टोर होता है उससे हम कोई सा भी ऐप, ऐप मतलब एप्लीकेशन डाउनलोड करना ठीक है गलत है, करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो ये भी हो जाएगा ठीक होता है, ट्रू हो जाएगा। ये क्यों ट्रू हो जाएगा, इस इसमें भी सवाल है, क्योंकि देखो जो जिसमें जिस भी एप्लीकेशन में कुछ ऐसी चीज़ है जिससे खतरा हो सकता है हमारे मोबाइल के लिए, ऐसा एप्लीकेशन जो प्ले स्टोर, प्ले स्टोर किसका है, गूगल का है, तो प्ले स्टोर से वो उसमें आएगा ही नहीं, वो एप्लीकेशन प्ले स्टोर में आएगी नहीं। अगर उसमें कुछ कमी है तो प्ले स्टोर में प्ले स्टोर वाले उसको रिजेक्ट कर देंगे, ऐसा होता है। जांच पड़ताल करते हैं ना उसमें, भले ही उसमें कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन ना हो आपके सामने, लेकिन आपके लिए खतरा नहीं है, तो ये बात ध्यान देना, तो ट्रू हो जाएगा इसलिए ये। नेक्स्ट, इंटरनेट कौन सा ब्राउज़र है? मोजिला फायरफॉक्स, मतलब इंटरनेट का ऐसा पूछेंगे, गूगल क्रोम, इंटरनेट एक्सप्लोरर, आप लोग समझदार हो।
तो इसका क्या होगा? तो सिंपल सी बात है, ये ऑल हो जाएगा, सारे उसी के ब्राउज़र हैं, है कि नहीं? तो ध्यान देना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, सही अनुक्रम सेट करें। सही सीक्वेंस कौन सा है इसमें से? पहले इनपुट होगा, फिर उसके बाद क्या होगा? सबसे पहले तो इनपुट होता ही है, ये बात तो सभी को पता है। तो ये दोनों खत्म, बचे ये दोनों। पहले इनपुट, इनपुट के बाद आउटपुट डायरेक्ट तो होता नहीं है, प्रोसेस वगैरह तो होगा ही, है कि नहीं? तो इसलिए इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ए नंबर। पहले इनपुट होगा, फिर प्रोसेस होगा, फिर आउटपुट होगा, फिर डेटा स्टोर। मान लो अब आउटपुट हो गया आपका, उसके बाद डेटा स्टोर वगैरह करना है उसको, तो स्टोर करना ज़रूरी हो जाता है इस तरह से। तो ध्यान रखना ये बात आपको, बिना प्रोसेस के आउटपुट नहीं निकलने वाला है। अब नेक्स्ट, ए ई पी एस किस आधार पर कार्य करता है? ए ई पी एस मतलब अभी आया था, आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम, अभी आया था आपके सामने। तो किस आधार पर कार्य करता है वो? Biometrics, data source, account details या फिर कोई नहीं। इसका आंसर वैसे बायोमेट्रिक्स होगा। बायोमेट्रिक्स मतलब क्या होता है? जो अंगूठा लगाते हो ना आप, या फिर आंखों को, आंखों की रोशनी देखता है रेटिना, वही होता है बायोमेट्रिक्स। तो उसी आधार पर कार्य करता है। आपका अंगूठा लगा दिए, पता चल जाएगा उसको कि हाँ आप ही हो, सही बात है ये, ऐसा, ठीक है। तो उसी आधार पर कार्य करता है। नेक्स्ट, डिजी लॉकर में किससे रजिस्ट्रेशन होता है? तो डिजी लॉकर, डिजी लॉकर क्या होता है समझने वाली बात है। डिजी लॉकर एक एप्लीकेशन है जो कि भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया एप्लीकेशन है, मतलब गवर्नमेंट है वो। उसमें हम क्या कर सकते हैं, जितने भी डॉक्यूमेंट है हमारा, जैसे रिजल्ट, मार्कशीट, कोई भी लाइसेंस हो, driving licence, Aadhaar card, PAN card, सब कुछ हम उसमें स्कैन करके उसमें स्टोर कर सकते हैं, ले सकते हैं। और जहीं ज़रूरत जहाँ पड़ी उसको दिखा दो। अब ड्राइविंग लाइसेंस आपको कागज़ में लेके ज़रूरत नहीं है, आप डिजी लॉकर में रखो, वहाँ दिखा दो, वो मान्य होगा। अगर नहीं मानता है तो आप उस पर एक्शन भी ले सकते हो, मतलब उसको बोल सकते हो यार हमको पता है कैसी बात कर रहे हो। एक बार ऐसे हुआ था मेरे साथ, तो लोग बोल रहे थे नहीं नहीं नहीं, मैंने उनको दिखाया तो बोला अरे भाई ऐसे कैसे, तो ऐसा होता है। तो डिजी लॉकर ऐसा ही होता है। तो रजिस्ट्रेशन उसमें आधार कार्ड और मोबाइल नंबर दोनों से वैसे होता है, लेकिन कभी कभी क्या होता है, आधार कार्ड अलग अलग दे देंगे तो आपको आधार कार्ड पे करना है। लेकिन मैं रजिस्टर उसमें किया हूँ तो मैं जानता हूँ आधार कार्ड और मोबाइल नंबर दोनों लगता है उसमें। लेकिन अगर मान लो चार ऑप्शन अलग अलग दे दिए तो आपको आधार कार्ड वैसे करना है फिर, क्योंकि उसमें आधार कार्ड ज़रूरी होता है और मोबाइल नंबर के बिना तो कुछ होगा ही नहीं, तो दोनों ज़रूरत होता है, दोनों ध्यान देना। अब नेक्स्ट, वर्ल्ड और कंट्री में कौन सा नेटवर्क यूज़ होता है? देश विदेश के लिए कहने का मतलब किस नेटवर्क का यूज़ करते हैं हम, वैन, लैन, मैन या फिर सभी?
तो इसका आंसर हो जाएगा वैन। वैन मतलब वाइड एरिया नेटवर्क होता है। फुल फॉर्म भी पूछते हैं बहुत एग्जाम में, वाइड एरिया नेटवर्क। लैन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क, लोकल बोल ही रहा है, इसका नाम ही है लोकल। ये घरों और ऑफिसों में यूज होता है, लोकल है। मैन मतलब मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, ये बड़े बड़े शहरों में यूज होता है। जैसे केबल टीवी, क्वेश्चन एग्जाम में क्या आता है कि केबल टीवी जो नेटवर्क यूज करता है वो किस प्रकार का नेटवर्क है, तो है मैन। क्वेश्चन एग्जाम में एग्जैक्टली यही आता है कि केबल टीवी वाला कौन यूज़ होता है, तो मैन। हो सकता है कभी आए, अभी ऐसे बताता रहता हूँ आपसे, लेकिन वो क्वेश्चन मिलता रहता है मुझे, तो ऐसा होता है, ध्यान देना ये बात। नेक्स्ट, एन ई एफ टी करते समय डिटेल कौन सा यूज होता है? Beneficiary name, I F S C code या फिर अकाउंट नंबर या फिर सभी। एक वीडियो मैंने N E F T, R T G S, I M P S मतलब काफ़ी डिटेल से मैंने आपको सब कुछ बता दिया उसी वीडियो में। दो सब में डिफरेंस क्या होता है, सबकी ज़रूरत क्या है, अलग अलग कैसी है, क्या है, सब कुछ मैं बताया हूँ, तो उसको ज़रूर देख लेना सब लोग। ट्रिपल सी फुल कोर्स उसी में है वो। तो जो लोग पढ़ने वाले, जैसे कई दो तरह के लोग होते हैं, एक तो सिर्फ एग्ज़ाम पास करना है किसी किसी को, और किसी को जो को एग्ज़ाम पास तो करना है उसके साथ साथ नॉलेज भी लेनी है, क्योंकि नॉलेज बहुत बड़ी चीज़ होती है दोस्तों। तो इसका आंसर वैसे ऑल ऑफ एबव होगा, क्योंकि सबको ज़रूरत होती है उसमें, ठीक है। एन ई एफ टी मतलब नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र, जो कि अब ट्वेंटी फोर आवर कर दिए इसको, पहले नहीं था ऐसा। ट्वेंटी फोर आवर चौबीस घंटे काम करेगा, अड़तालीस बैचेज होंगे, आधा आधा घंटे के बैचेज होते हैं इसमें, तो फोर्टी एट बैचेज होंगे टोटल, ट्वेंटी फोर आवर होता है तो डबल होंगे, आधा आधा घंटा ही है भाई, ठीक है, ध्यान देना। अब नेक्स्ट, भीम का फुल फॉर्म क्या होता है? भीम क्या है? भीम एक एप्लीकेशन है जो कि भीम, जो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर हैं, ये उन्हीं के नाम पे स्पेशली मतलब बनाया गया कि एक पंथ दो काम हो जाए, उनके नाम से भीम एप्लीकेशन। प्लस उसका फुल फॉर्म अभी देखो पता चल जाएगा आपको। इसका फुल फॉर्म क्या होगा? Bharat interface for money. अब देखो इसमें एक पंथ दो काम हो गया नहीं हो गया? भारत इंटरफेस फॉर मनी ये भी बन गया, प्लस भीम जो बाबा साहब के नाम से एक मतलब एप्लीकेशन भी बना दी गवर्नमेंट ने। तो इस तरह से बहुत अच्छी है ये। ये किस तरह का एप्लीकेशन है, कई बातें इसमें भी पूछते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो इसमें एक पूछते हैं कि मैक्सिमम कितना ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो चालीस हज़ार, ध्यान देना चालीस हज़ार ही इसका मैक्सिमम होता है। कुछ लोग ट्वेंटी बता देते हैं, ट्वेंटी थाउजेंड, लेकिन ऐसा होता नहीं है, फोर्टी थाउजेंड इसका मैक्सिमम लिमिट है, उससे ज़्यादा भी नहीं होता। नहीं तो कुछ लोग गलती से मतलब कहीं देखो अलग अलग इन्फॉर्मेशन आपको बहुत ज़्यादा मिलते हैं, ज़रूरी ये नहीं कि सब सही ही होते हैं, समझ ले बात ये बात। तो भीम एप्लीकेशन जो जो मैंने बताया ध्यान रखना आपको। Next, E P F O का फुल फॉर्म क्या होता है? ई पी एफ ओ, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, जो कि एक संगठन है जो नौकरी वगैरह करते हैं उनके लिए उनका एक स्पेशली होता है बचत, समझ लो एक तरह से कुछ कटता है, पी एफ होता है ना, प्रोविडेंट फंड, तो उसमें कटेगा हर महीने और वहाँ जमा होता रहेगा। तो उसका एक संगठन बनाया गया है ताकि उसको मैनेज किया जा सके, इसलिए, ठीक है। अब नेक्स्ट, पी एन जी का फुल फॉर्म क्या होता है? पी एन जी एक तरह का इमेज है, एक इमेज फाइल है पी एन जी, जो फुल फॉर्म क्या होगा इसका पूछ रहा है, तो portable network graphics B number वाला इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। सब रट लेना अच्छे से, भूलना नहीं किसी को, ठीक है। बहुत लोग नोट करते हैं, मुझे बताते हैं, अपने रजिस्टर में सब नोट कर लेते हैं सारे क्वेश्चन ही। बहुत अच्छी बात है, खुशी बहुत बहुत अच्छा लगता है ऐसे पढ़ते हो आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है कि उमंग में एन का क्या मतलब होता है। उमंग, इस पे क्या होते हैं, भारत सरकार की सभी योजनाओं के बारे में होता है, बहुत सारी चीज़ें, बिजली का बिल जमा करना है आपको, ऐसी हर जानकारियाँ इस पे होंगी और हर चीज़ आप कर भी सकते हो। तो पूरे का फुल फॉर्म मतलब समझना चाहिए, unified mobile application for new age governance. तो न्यू एज आ रहा है तो इसका आंसर न्यू एज होगा वैसे, unified mobile application for new age governance. और एक क्वेश्चन आता है कब ये लॉन्च किया गया, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ये नवंबर तेईस नवंबर मान लो, ये सत्रह में लॉन्च किया गया था, दो हज़ार सत्रह में, ठीक है, ध्यान देना ये भी बात। नेक्स्ट, डी एन एस का फुल फॉर्म क्या होता है? डी एन एस सिंपल सा क्वेश्चन है ये। डी एन एस का फुल फॉर्म हो जाएगा डोमेन नेम सिस्टम, ठीक है। ये क्या करता है, एक्सेस करता है। जैसे डोमेन नेम मतलब कई सारी चीज़ें होती है, डोमेन नेम तो अपना ईमेल आईडी भी एक तरह से होता है, जैसे डॉट कॉम लग जाएगा उसमें, जी मेल डॉट कॉम, तो एक्सेस करता है, पता लगाता है कहाँ का एड्रेस कैसा है क्या नहीं है, ये सब सारी चीज़ें, ठीक है। नेक्स्ट, मैस्ट्रो कार्ड कितने डिजिट का होता है? अब इसमें देखो कई बातें हैं मैस्ट्रो कार्ड वाले में। अब जैसे अब तो सब तो इसी पे कर रहे होगे लगभग जा, तो इसका आंसर यही होगा, तेरह से लेकर उन्नीस डिजिट तक होता है, ठीक है। एग्ज़ाम में क्या आता है, अलग आता है। एग्ज़ाम में पूछेंगे कि मेरे ख्याल से उन्नीस आ जाता है, बाकी इक्कीस बाईस बीस ऐसे लिख देते हैं, तो आपको उन्नीस पे करना है, अट्ठारह आ जाता है अट्ठारह पे करना है। लेकिन तेरह से लेकर उन्नीस तक मैस्ट्रो कार्ड अलग अलग होते हैं, तो ज़्यादातर उन्नीस डिजिट का होता है, अट्ठारह भी होता है, ठीक है। उन्नीस एग्ज़ाम में आता है, या जो भी आए तेरह से उन्नीस होता है, तो आपको इतना मालूम होगा तो आप खुद ही कर लोगे। वहाँ पे ऑप्शन गलत नहीं देते हैं, वहाँ पे एकदम एग्जैक्टली सही देंगे जो भी देंगे, ध्यान देना ये बात। नेक्स्ट, अगर हमें किसी शब्द या सेंटेंस को ढूंढना है तो कैसे ढूंढेंगे? फाइंड, फाइंड एंड रिप्लेस से, गो टू से, या फिर ऑल ऑफ एबव। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, इसका आंसर हो जाएगा फाइंड। अब ढूंढने की बात कर रहे हैं तो फाइंड से, और फाइंड रिप्लेस क्या होता है, ढूंढ के प्लस उसी पे कुछ करना है। जैसे आपका लिखा है फाइंड, इसके जगह पे आपको गो लिखना है, तो ये होता है find and replace. Go to का मतलब होता है ये शब्द या सेंटेंस बोल रहा है, गो टू मतलब किसी स्पेशली पेज वगैरह पे जाना है आपको, ठीक है, वैसा होता है ये थोड़ा सा, तो ध्यान देना ये बात। अब नेक्स्ट, अली बाबा का ऑनर कौन है?
अलीबाबा एक बी टू बी कैटेगरी में आता है। एक भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि बी टू बी कैटेगरी में कौन सा आता है, तो अलीबाबा आता है, क्योंकि ये होलसेलर है ये स्पेशली। इसके ऑनर हैं जैक मा, जो कि एक चाइनीज़ कंपनी है ये। देखो अलीबाबा चाइनीज़ कंपनी है, बी टू बी कैटेगरी में आता है, होल सेलिंग का माल बेचता है अलीबाबा। इसके मालिक हैं जैक मा। इतनी बातें ध्यान रखना है। Bill Gates, Microsoft, Mark Zuckerberg, Facebook, Jeff Bezos, Amazon. सब मालूम है कि नहीं मालूम आपको? सब मालूम होना चाहिए, सब आता है एग्जाम में भी क्वेश्चंस, ठीक है। नेक्स्ट, पी टू पी का फुल फॉर्म क्या होता है? P to P, P to P से मतलब इसका आंसर वैसे हो जाएगा पीयर टू पीयर, ठीक है। एक होता है तीन बार पी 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 लिख देंगे, उसका फुल फॉर्म पूछते हैं, ध्यान रखना गलती नहीं करना है। तीन बार पी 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 लिख देंगे तो उसका फुल फॉर्म होता है पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल, समझ रहे हो। और ये पी टू पी मतलब पीयर टू पीयर। एक ये क्या है पीयर टू पीयर? ये क्या है? एक आकार है कंप्यूटर का, जैसे एक कंप्यूटर दूसरे से जुड़ा हुआ है तो उसको पीयर टू पीयर बोलते हैं ऐसा। फिर बस दोस्तों यही था आज का आखिरी क्वेश्चन, थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट। अब आते हैं क्वेश्चन आपको दे देता हूँ, उससे पहले आप सभी छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो को सब लोग लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, सभी को लाइक करना है, ठीक है। जो लोग लाइक लाइक नहीं किया अभी तक, और जो लोग नए हो चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना। एक मेरा दूसरा वाला चैनल भी है जिसमें मैं स्टोरी सुनाता हूँ मोटिवेशनल, तो उसको भी सब लोग सब्सक्राइब कर लेना। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो वहाँ पर आपको कई सारे प्लेलिस्ट का लिंक मैं दे देता हूँ, जैसे ढूंढते हो ना आप लोग की वो वाला कहाँ है, लिब्रे ऑफिस कहाँ है, ये कहाँ वो कहाँ है, तो सब मैं उसमें दे देता हूँ, ठीक है। आते हैं फिर क्वेश्चन पे। तो कल मैंने क्वेश्चन पूछा था कि वर्ल्ड का पहला सुपर कंप्यूटर, वही दुनिया का पूछा था मैंने। तो देखो उसमें कई सारी बातें हैं। सबसे क्रेवन जो कि कहीं कहीं पे मिलता है आपको, C D C sixty six hundred मिलता है ज़्यादातर आपको, पहला सुपर कंप्यूटर माना जाता है इसको क्योंकि ये बहुत अच्छा था, इसमें काफ़ी खूबियाँ थी। क्रेवन में भी बहुत सारी खूबियाँ थी। एटलस भी बना था इससे भी पहले, ये ये चौंसठ में बना, ये बासठ में बना और ये साठ में ही बन गया था एटलस। तो एटलस में उतनी खूबियाँ नहीं थी, इस वजह से इसको ज़्यादा माना नहीं जाता है। और इससे भी पहले आई बी एम नॉर्क बना था और एक यूनिवॉक लॉर्क करके बना था। तो ये सब सुपर कंप्यूटर जो कि स्टार्टिंग में बने थे, ज़्यादातर एग्ज़ाम में C D C sixty six hundred वाला आता है और क्रेवन वाला पूछा जाता है, लेकिन आपको पता सब होना चाहिए, मान लो क्या पता क्या पूछ लें। और सेकंड क्वेश्चन मैंने पूछा था I S T द्वारा ई टिकटिंग की शुरुआत कब की गई थी, तो बारह अगस्त दो हज़ार पाँच को ई टिकटिंग शुरुआत हुई और तीन अगस्त को आई टिकटिंग। इन दोनों में डिफरेंस क्या है? पहले आई टिकटिंग क्या होता था, निकाल तो हम नेट से सकते थे लेकिन वो पोस्ट द्वारा हमारे घर पे आता था, जो कि बड़ा झंझट होता था। ये क्या है, डायरेक्टली प्रिंट निकाल लो अपना निकाल के, है ना। आंसर किसने दिया? डी पी आर्या, शीनू यादव, कलश त्रिवेदी, सौरी चौबे, अनिल फुलारा, खुशबू पांडे ने सही आंसर किया और भी कई लोगों ने सही आंसर किया। आज का क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में डबल अंडरलाइन करने की शॉर्टकट की आपको बताना है, प्लस आधार कार्ड में कितने डिजिट होते हैं ये भी आपको बताना है। ये दोनों क्वेश्चन बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं, दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आंसर सबको देना है। फिर बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।